Okay so hello friends, welcome to Perfection Academy. मेरा नाम है पवन पाटीदार और आप देख रहे हैं reasoning की ये वीडियो, जिसमें आज हम किसी एक मतलब एक किसी टॉपिक पर बात नहीं करेंगे, बाकी हम आकृति के ऊपर जितने भी प्रश्न जो बनते हैं उन सारे ही प्रश्नों को आज देखने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि आकृति के ऊपर जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनेंगे उन सबको हम देखेंगे, तो वो सारे ही क्वेश्चन जो रहेंगे आपके वो प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न रहेंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं। आप सबसे पहले हमसे यूट्यूब पर, टेलीग्राम पर और INSTAGRAM पर जुड़ जाइए और अपने डाउट्स क्लियर कर लीजिए। अब अगर बात की जाए आज के पहले क्वेश्चन की, तो देखिए ये अलग-अलग टाइप के और, अ, मतलब आकृति से संबंधित अलग-अलग टाइप के सारे क्वेश्चंस में आने वाले हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है कि उस विकल्प आकृति का चयन करें जो प्रश्न आकृति की श्रृंखला को पूरा करता है। मतलब इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा? तो देखिए बहुत सी बार तो आपको दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब जैसी यहाँ पर आपको स्थिति दिखेगी, बट कुछ टाइम आपको ऐसा भी करना पड़ेगा कि आकृति को आपको ना एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज घुमाना पड़े, ठीक है। फिलहाल ये, आ, सबसे पहला क्वेश्चन है, यहाँ आप देखेंगे पहले और दूसरी आकृति के बीच में अगर मैं दर्पण रख दूं तो ये जस्ट इसका दर्पण प्रतिबिंब दिख रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ भी अगर दर्पण रख देंगे तो इसका जस्ट दर्पण प्रतिबिंब आपको दिखेगा। बट ये दर्पण प्रतिबिंब वाली जो ट्रिक है ना वो बहुत पुरानी हो चुकी है। अब थोड़ा सा क्या है हमें, क्योंकि ये ऐसे वीडियोस हम एक या दो पहले भी देख चुके हैं, तो हम अभी ना थोड़ा ट्रिक से चलेंगे और थोड़ा जल्दी करने की कोशिश करेंगे। आप देख रहे हैं ये स्टार जो है ना ये लेफ्ट हैंड साइड ऊपर की तरफ है। नेक्स्ट सेकेंड डायग्राम में स्टार जो है वो राइट हैंड साइड लेफ्ट की तरफ है। फिर नेक्स्ट वाले में आप देखेंगे कि राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ जो है ये स्टार आ रहा है, तो जाहिर सी बात है अब जो स्टार आना है वो कहाँ आएगा, लेफ्ट हैंड साइड में नीचे की तरफ। और आपको ऑप्शन में एक ही ऑप्शन दिख रहा है ऐसा डी वाला, ठीक है। तो ये डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, बट डी वाला ऑप्शन यहाँ तो करेक्ट हुआ है, नीचे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सी वाला ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि डी वाली जो आकृति है वो वाले ही सी वाले ऑप्शन में दिखाई दे रही है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड की। प्रश्न आकृति दी हुई है और आपको कहा है कि भैया निकटस्थ स्थ, अ, सदस्य जो है आपको बताना है। देखिए इसके समान मतलब बहुत पास का जो डायग्राम है आपको वो बताना है, इससे बहुत करीब होना चाहिए। आपको एक बात देखिए, अब यह क्या होता है घुमा देगा पूरा डायग्राम को आपको घुमा के दे देगा, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार ये जो स्माइली फेस दिख रहा है वो सेम रहेगा, ठीक है। हो सकता है ये ऊपर की तरफ चला जाए, दाएँ चला जाए, बाएँ चला जाए, या फिर ये जो त्रिकोण जैसी आकृति दिख रही है वो भी घूम जाए, ठीक है। ध्यान क्या रखना है आपको कि ऊपर, इसके ऊपर जो चार भुजा वाली एक आकृति है उसकी ऊपर वाली लाइन क्या है, हल्की सी बड़ी है और नीचे वाली लाइन हल्की सी छोटी है। और छोटी लाइन की तरफ इस ट्रायंगल का भी क्या आ रहा है भैया, कोना आ रहा है ना, एक एक बिल्कुल किनारा आ रहा है। तो भैया यही देखना है कि छोटी लाइन की तरफ किनारा कहाँ आ रहा है। आप देखेंगे सेकंड नंबर डायग्राम में छोटी लाइन की तरफ किनारा आ रहा है, यहाँ तो आ नहीं रहा है, यहाँ भी नहीं आ रहा है, यहाँ भी नहीं आ रहा। डायरेक्ट आपका आंसर नंबर जो आकृति नंबर बी है वो हो जाएगा। बट आकृति नंबर बी हुई है इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, क्योंकि बी की बात कहाँ हुई है, आकृति, ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहां पर कहा है कि अगले चित्र का चयन उत्तर चित्रों से कीजिए। देखिए क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा वही पूछा है। यहां आपको दिख रहा है एक भैया सर्कल है, बिल्कुल डार्क सर्कल है, उसके ऊपर ना एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल के ऊपर एक आपको सर्कल दिख रहा है फिर से, जो कि पूरा ब्लैंक है, और उसके ऊपर एक स्क्वायर है। इसी आकृति को अगर आप नेक्स्ट वाली आकृति में मिलाएं तो यहां क्या हुआ है, इस ट्रायंगल को सबसे ऊपर रख लिया, उसके बाद इसके ऊपर जो सर्कल था उसको उसके अंदर रख लिया, और उसके बाद ये सर्कल जो अंदर वाला था ये तो अंदर ही है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है यहां से हमें ये पता चल गया कि भैया ये ट्रायंगल को ले लिया और ट्रायंगल के ऊपर वाली जो आकृति थी उसको इसने जो है अंदर यूज किया है। मतलब अगर हम इस आकृति से नई आकृति को बनाने का प्रयास करें तो सबसे पहले आपको लेना क्या होगा, इस स्क्वायर को लेना होगा, और स्क्वायर के अंदर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, स्क्वायर के अंदर इस ट्रायंगल को लेना होगा, क्योंकि आपने भी यहां ऐसा ही किया था। तो पहले स्क्वायर ले लो, सॉरी स्क्वायर लेना है, स्क्वायर ले लो और स्क्वायर के अंदर इस ट्रायंगल को ले लो, और ट्रायंगल के अंदर क्या आएगा भैया, सर्कल आएगा, बट वो कौन सा आएगा, पूरा डार्क। और ऐसी आकृति आपको कहाँ दिख रही है, ए वाली दिख रही है, ए वाली आकृति, और ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें, बहुत इजी चैप्टर है, बहुत इजी है, आप कर सकते हैं, बट ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं करवा दूं आप लोगों को। आप देखेंगे यहाँ पर एम दिख रहा है, सेम आकृति एम यहाँ भी दिख रही है। आप यहाँ देखेंगे डब्ल्यू दिख रहा है, बट डब्ल्यू के नीचे हल्की सी एक लाइन जा रही है, तो बस यही करेक्ट आंसर होगा। आप यहाँ भी ऐसा ही कीजिए, ठीक है। बट एक बात का ध्यान रखना, जिस प्रकार इसने एम की आकृति बनाई कुछ इस प्रकार से बनाई थी, ये इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ भी इसने जो है इसका बिल्कुल सेम, मतलब हम कह सकते हैं कि सेम कॉपी कर दिया। तो आप अगर इसको कॉपी करने के लिए जाएंगे, जो आकृति यहाँ बनी हुई है अगर उसी को कॉपी करने के लिए आप जाएं तो कौन सी आकृति बना पाएंगे, देखिए कुछ इस प्रकार से लाइन जाएगी आपकी, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, सॉरी शायद कुछ गलत हो गया, कुछ इस प्रकार से आपकी जो है लाइन यहाँ पर जा सकती है, और एक लाइन जो है डब्ल्यू बनने के बाद एक लाइन नीचे की तरफ जाएगी। आप यहाँ देखेंगे, देखिए डब्ल्यू वाली आकृति तो आपको ये यहाँ दिख रही है, बट नीचे की तरफ भी ये लाइन जा रही है, तो ए वाली आकृति आपकी करेक्ट होगी। यहाँ डब्ल्यू बन नहीं रहा है, यहाँ बन रहा है बट वो नीचे लाइन नहीं है इसलिए गलत, यहाँ डब्ल्यू नहीं है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ए वाली आकृति और ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर फाइव की बात की जाए तो उस उत्तर चित्र का चयन करना है जो दी गई प्रश्न चित्र श्रृंखला में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आएगा। तो आप यहां देख रहे हैं सबसे पहले ट्रायंगल दिखा, फिर स्क्वायर दिखा और फिर सर्कल दिख गया, ठीक है। इन तीनों से नेक्स्ट वाली आकृति बन गई। सर्कल जो कि सबसे लास्ट में था वो सबसे बड़ा बना दिया और आगे वाले दोनों ही जो आकृतियां थी उनको इसके अंदर बना दिया। बट किस प्रकार बनाया वो भी थोड़ा ध्यान रखिएगा।
सर्कल के बाद आ रहा था आपका स्क्वायर, तो स्क्वायर को ऊपर रखा और उसके बाद आ रहा था ट्रायंगल, तो ट्रायंगल को नीचे रखा। इसी प्रकार हम यहाँ भी बनाएंगे। सबसे लास्ट में जो है ट्रायंगल है तो ट्रायंगल को सबसे बड़ा बना देंगे। अब उसके पहले आ रहा है सर्कल, तो सर्कल को ऊपर बनाएंगे। उसके पहले आ रहा है स्क्वायर, तो स्क्वायर को बनाएंगे नीचे। तो बस ये वाली आकृति कहाँ दिख रही है, आप कहेंगे सी वाली आकृति दिख रही है, बाकी तो नहीं दिख रही है। अब देखिए यहाँ पर कुछ लोग कह रहे होंगे कि बी वाली भी करेक्ट हो सकती थी, तो जैसा कि मैंने बताया कि भैया यहाँ पर भी सर्कल के पास स्क्वायर था इसलिए स्क्वायर को ऊपर रखा, तो यहाँ भी ट्रायंगल के पास सर्कल था तो मैंने सर्कल को ऊपर रखा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आकृति नंबर सी और ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। सिक्स में कहा गया है कि एक भिन्न आकृति को चुनना है। देखिए आकृति से संबंधित सारे क्वेश्चन लिए हैं तो लगभग लगभग मैंने सारे ही प्रश्न लेने का प्रयास किया है, ठीक है। आकृति आपको भिन्न वाली चुननी है। आप देखेंगे यहाँ सर्कल है और सर्कल का हाफ मतलब आधा, आधे आधे वाला जो हिस्सा होता है ऊपर वाला, उसको इसने लाइनिंग कर दिया। स्क्वायर का भी आधा हिस्सा जो ऊपर वाला है उसको लाइनिंग कर दिया। ट्रायंगल का भी आप देखेंगे नीचे वाला आधा हिस्सा इसने जो है लाइनिंग कर दिया, बट यहाँ पर आप देखेंगे पांच भुजा की एक आकृति है और इसका भी आधा हिस्सा लिया और लाइनिंग कर दिया। अब इन चारों में से भैया आप सबसे जो भिन्न आकृति है वो कौन सी बता सकते हैं? तो देखिए वो आकृति ना आपकी रहेगी आकृति नंबर सी। बहुत से लोग सोच रहे होंगे आकृति नंबर डी होगी, बट यहाँ करेक्ट आंसर होगा आपका आकृति नंबर सी और ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्योंकि सी की बात हो रही है ऑप्शन नंबर ए में। अब आकृति नंबर सी ही क्यों करेक्ट हुई? यहां पर कुछ लोग ऐसा सोच रहे होंगे भैया सर्कल बना, फिर स्क्वायर बना, फिर ट्रायंगल बना और यहाँ पांच भुजा वाली आकृति, तो ये कुछ इन तीनों से अलग है इसलिए आप इसको बना दो। बट एक बात और ध्यान रखना, यहाँ पर लाइनिंग्स की मैंने बात की थी, लाइंस हाफ ऊपर वाले हाफ में जो है बना रही बिना बना दी गई है, यहाँ भी ऊपर वाले हाफ में लाइनिंग बना दी गई और यहाँ भी ऊपर वाले हाफ में लाइनिंग बना दी गई, और इसने ट्रायंगल में क्या किया, नीचे वाले हाफ में बनाई, इसलिए ये जो है भिन्न हुआ। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करेंगे। यहां पर क्या करना है, उत्तर आकृति किससे बनेगी, मतलब इन तीनों से कौन सी उत्तर आकृति को आप बना सकते हैं। तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इन सबको आप यूज करके एक जो आकृति बना सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी, तो आप देखेंगे सारे ही डायग्राम में ये वाला दिख रहा है, कोई बात नहीं। उसके बाद अगर मैं इसकी बात करूं तो देखिए ये वाला जो डायग्राम अभी जिसके ऊपर मैंने सर्कल लगाया, ये आपको इस आकृति में नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो ये एक कट गई। उसके बाद अगर हम बात करें ये वाली आकृति की, तो देखिए इस आकृति को मैं फर्स्ट वाले डायग्राम में कुछ इस प्रकार से ले सकता हूं, बिल्कुल ले सकता हूं, ठीक है। और बची ये वाली आकृति, तो इस आकृति को भी मैं जो है यहाँ पर इस प्रकार से बिठा सकता हूं, मतलब यहाँ तो मैं पूरी पूरी तरह से सारी आकृतियों को बिठा रहा हूं। अब बात कर लेता हूं मैं आकृति नंबर सी की। आकृति नंबर सी में अगर हम इस वाली आकृति को देखें तो आप कहेंगे क्या यहाँ पर आप इस आकृति को बिठा पा रहे हैं? आप कहेंगे जी बिठा देंगे, ठीक है। इस वाली आकृति की अगर हम बात करें तो क्या इस आकृति को आप बिठा रहे हैं? आप कहेंगे इसको नहीं बिठा सकते। क्या इसको बिठा सकते हैं? देखिए मैं क्लियर कर देता हूं, इस वाली आकृति को आप नहीं बिठा पाएंगे तो ये हो जाएगी गलत, और यहां पर भी आप इस वाली आकृति को नहीं बिठा पाएंगे, मतलब ये वाली भी गलत। आकृति नंबर ए करेक्ट होगी और ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर सेवन का।
क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। यहाँ आपको कहा है भैया कि नीचे दिए गए विकल्प में चित्रों में से कौन से ऊपर के क्वेश्चन मार्क के स्थान पर उपयुक्त होगा। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ लिखा हुआ है प्लस, ठीक है। लेफ्ट से लेफ्ट हैंड साइड जाना है, राइट हैंड साइड जाना है। लेफ्ट हैंड साइड जब गए तो इस प्लस के ऊपर भैया इसने क्रॉस लगा दिया, ठीक है। और राइट हैंड साइड जब गए तो प्लस के साइड में जो है इसने चार सर्कल बना दिए, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट नीचे वाली आकृति की अगर हम बात करें तो यहाँ दिया हुआ आपको एक स्क्वायर। लेफ्ट हैंड साइड जब गए तो इसने क्या किया, क्रॉस बना दिया। और राइट हैंड साइड गए तो इसने इसी स्क्वायर के चारों तरफ जो है सर्कल बना दिए, ठीक है। अब अगर हम बात करें नीचे वाली आकृति की तो यहाँ देखिए ये जो आकृति आपको दिख रही है, इस आकृति के भी लेफ्ट हैंड साइड में आप जाओगे तो क्रॉस बनेगा और राइट हैंड साइड में जब जाओगे तो क्या होगा, इसी आकृति के चारों ओर आपके फोर पॉइंट बन जाएंगे, मतलब सर्कल बन जाएंगे। और ऐसी आकृति आपको कहाँ करेक्ट लग रही है देखिए, और आकृति नंबर बी में और ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो करेक्ट आंसर है वो ए। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे। यहां पर क्या कहा है, समान गुणों के आधार पर तीन वर्गों में समूहित करें, ठीक है। समान वर्ग, ये ये टाइप मैं आपको कल करवाने वाला हूं बेसिक से, ठीक है। तो हालांकि बहुत ईजी है इसलिए मैंने इस चैप्टर में भी ले लिया, इस वीडियो में भी ले लिया। यहाँ आपको करना क्या है, देखिए समान आकृति ढूंढनी है। आप यहाँ देखेंगे आपको चार भुजा वाली एक आकृति दिखी, ठीक है, जो कि बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई भी यहाँ पर ऊपर से कोई बदलाव नहीं किया गया है, ठीक है। आप यहाँ देखेंगे पांच नंबर पर जो आपको स्क्वायर दिख रहा है, चार भुजा वाली आकृति ये भी है और इसमें भी कोई चेंज नहीं किया गया है। आप देखेंगे ट्रायंगल, ट्रायंगल भी आपको बिल्कुल एक ही बार में बना बन जाता है, ठीक है, इसमें कोई आपने चेंज नहीं किया, ना ऊपर ना नीचे, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ पर क्या बताया आपको, एक तो बता दिया वन, फाइव और नाइन। क्यों बताया? क्योंकि इनको बनाने के लिए मुझे बस सिंपल बनाना पड़ा, ठीक है। और आप जानते भी हैं स्क्वायर बोलते हैं एक को, ट्रायंगल बोलते हैं एक को, आप जो है रेक्टेंगल बोलते हैं, ठीक है। इनको मैंने लिख लिया। अब उसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए ये वाली जो आकृति दिख रही है ना, ये वाली बाउल टाइप की, ठीक है, ग्लास टाइप की जो आकृति दिख रही है, इसी के पास में भी तो एक आकृति यहां पर दिख रही है जिसका ऊपर से कुछ मुंह जैसा दिख रहा है, मतलब ये भी एक कटोरी टाइप, ठीक है, बाउल टाइप दिख रही है। इसके नीचे भी तो सेम आकृति वही दिख रही है। तो ये तीनों नंबर लिख लीजिए क्या क्या है, टू है, थ्री है और सिक्स है। अब बन क्या गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया और तीन ये हो गए। अब बचे क्या ये, और इनके बीच में देखिए समानता क्या हो रही है, तीनों के अंदर ना क्रॉस लगा हुआ है, ठीक है। आप क्रॉस माने या प्लस माने, पर इन चारों कोनों से जो है एक एक लाइन जो है इनको टच कर रही है, तो एक बन जाएगा आपका सेवन, फोर और एट। बस यही आपका करेक्ट आंसर है। वन फाइव नाइन करेक्ट होना चाहिए। देखिए one five nine, two three six, four seven eight, option number C correct होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। टेन पर बढ़ेंगे। टेन में आपको कहा है कि भैया दी गई श्रृंखला को पूर्ण करना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, आप यहां देखेंगे भैया जब स्क्वायर बनता है उसके पहले अगर इन दो पार्ट को हम तोड़ दें, ठीक है, स्क्वायर को अगर तोड़ा जाए तो ये दो पार्ट बनते हैं और इन्हीं दो पार्ट से फिर से आप स्क्वायर को बना सकते हैं, ठीक है।
यहाँ अगर मैं बात करूँ तो सर्कल को अगर आप कभी जो है कट करें तो सर्कल को कट करने पर ये दो भुजा आपकी बनेगी। इन दोनों भुजा से आप सर्कल को भी कुछ इस प्रकार से बना सकते हैं, ठीक है। और एक बार अगर सर्कल बन गया तो फिर करेक्ट आंसर आपका आकृति नंबर सी और ऑप्शन नंबर भी सी होगा, जो कि क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है। अलेवन की अगर हम बात करें तो यहाँ क्या हो रहा है, ट्रायंगल है और ट्रायंगल के अंदर क्या आ रहा है आपका सर्कल आ रहा है, फिर नेक्स्ट सर्कल है और सर्कल के अंदर आपका ट्रायंगल आ गया। अब यहाँ से एक बात तो समझ में आ गई कि पहली आकृति का दूसरी आकृति के साथ जो है संबंध थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। किस प्रकार दिखाई दे रहा है, पहले ट्रायंगल के अंदर सर्कल था, नेक्स्ट वाली आकृति में सर्कल के अंदर ट्रायंगल है। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्क्वायर के अंदर जो है आपको पाँच भुजा वाली एक आकृति दिखेगी। तो भैया जाहिर सी बात है पाँच भुजा वाली आकृति के अंदर क्या बन जाएगा, स्क्वायर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए मतलब आकृति नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा 11 का डी। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर 12 की बात की जाए तो प्रश्न आकृति में दिए गए आकारों के उपयोग से कौन सी उत्तर आकृति को आप बना सकते हैं, मतलब इन तीनों का यूज करना है और आकृति बनानी है। आप देखेंगे सबसे पहले अगर इस ट्रायंगल की बात करें तो यहाँ ट्रायंगल दिख नहीं रहा है, ठीक है, ये हालाँकि ये ट्रायंगल दिख रहा है बट इस ट्रायंगल को इस ट्रायंगल से अगर आप मैच भी कर लेंगे तो ये इन दोनों आकृति से आप इसको बना नहीं सकते, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे ट्रायंगल तो आपको दिख रहा है बट इन दोनों आकृति का यहाँ पर भी यूज नहीं दिख रहा है, इसलिए ये भी गलत। यहाँ पर भी आप देखेंगे ट्रायंगल तो आपको दिख रहा है बट इस ट्रायंगल के आइट साइड भी तो एक दो मतलब एक ट्रायंगल यहाँ दिख रहा है और उसके बाद ये वाली दो आकृति, तो ऐसा भी नहीं बना सकते। अब बात कर लेते हैं सिर्फ बचा क्या आपके पास ऑप्शन नंबर ए, ट्रायंगल दिखा, और ट्रायंगल के साथ अगर इन दोनों आकृति की हम बात करें तो इस आकृति को आप यहाँ बिठा सकते हैं, देखिए कुछ इस प्रकार से, ठीक है, और इस आकृति को आप यहाँ बिठा सकते हैं कुछ इस प्रकार से, मतलब आकृति नंबर ए पूरी तरह बन चुकी है इन तीनों से, और आकृति नंबर ए बन गए, मतलब ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा ट्वेल्व का। थर्टीन की बात करते हैं, विषम को पहचानना है तो विषम को किस प्रकार पहचान सकते हैं, इस एरो से, सिर्फ इस एरो से पहचाना जा सकता है। आप इस एरो को अगर देखेंगे तो ये घड़ी की दिशा में चल रहा है, ठीक है। यहाँ अगर देखेंगे तो भैया ये घड़ी की विपरीत दिशा में है, यहाँ अगर देखेंगे तो ये घड़ी की दिशा में है और यहाँ भी ये घड़ी की दिशा में है, तो भैया बस बी वाला करेक्ट आ गया, क्योंकि ये वाला जो है आपकी घड़ी की विपरीत दिशा में जा रहा है, तो बी वाला आपका आकृति करेक्ट और ए वाली आपका ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन में आपको कहा गया है भैया यहाँ पर एक आपको जो है ट्रायंगल होना चाहिए, नीचे स्टार होगा, फिर दो ट्रायंगल, फिर तीन, फिर चार, मतलब नेक्स्ट जाहिर सी बात है कितने होंगे भैया, पाँच ट्रायंगल होंगे। तो one two three four five ये हो सकता है, one two three four five ये भी हो सकता है, one two three four five ये भी हो सकता है, ये तो होगा नहीं। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं इस स्टार की। स्टार में आपने देखा सबसे ऊपर वाली और नीचे वाली ये लेफ्ट हैंड साइड वाली भुजा जो है डार्क है।
यहाँ देखा राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड वाली भुजा डार्क होने के साथ साथ देखिए बीच में ये एरोप्लेन जैसा भी तो दिख रहा है, लड़ाकू विमान देखा होगा आपने, तो ये उसी टाइप का एक स्टार में आपको आकृति दिख रही है। यहाँ भी लड़ाकू विमान है। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस लड़ाकू विमान की अगर मैं थोड़ा सा तीर के निशान से अगर दर्शाना चाहूं तो सबसे पहले ये लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो है हल्का सा 45 डिग्री पे टर्न दिख रहा है। अब यहाँ पर देखिए 90 डिग्री बिल्कुल सीधा ट्रायंगल आप, ट्रायंगल नहीं, सीधा यहाँ पर लड़ाकू विमान ऊपर की तरफ दिख रहा है। अब right hand side, right hand side पे आपको दिखेगा 90 डिग्री, सॉरी 90 नहीं 45 डिग्री पर। फिर से अगर मैं यहाँ पर देखूं तो देखिए ये भी यहाँ पर भी तो आपको नेक्स्ट वहां से अगर फिर 90 डिग्री टर्न करे 45 डिग्री से तो वहां से भी तो आपको ये नीचे की तरफ दिखेगा। मतलब अब जाहिर सी बात है कहाँ आना है, नीचे की तरफ आना है, ठीक है। और नीचे की तरफ अगर आना है तो नीचे की तरफ बिल्कुल सेम नहीं होगा, क्योंकि स्टार में जब कभी ये डायग्राम बनता है तो नीचे की तरफ नहीं बनता है। तो करेक्ट आंसर आपका ये वाला होगा, ठीक है, क्योंकि सारी भुजा नाप ली इसने, ये वाली भी हो गई, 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 बची क्या ये, तो करेक्ट आंसर यही होगा। और यही हुआ तो फिर आपका जो एरोप्लेन है ना वो किस साइड लैंड करेगा, आपका डी वाला। देखिए ये इस प्रकार से एरो बनेगा, ठीक है, और डी वाला करेक्ट हुआ तो डी वाला ऑप्शन भी करेक्ट होगा 14 का। चलिए 15 की बात करते हैं। 15 में आपको कहा गया है कि भैया इस आकृति को ध्यानपूर्वक देखें और फिर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा बताना है। अधिकतर बार पहले का संबंध तीसरे से देखा गया है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन में तो आप भी दूसरे का संबंध डायरेक्ट किससे देखेंगे, चौथे से। एक बार चेक कर लेते हैं क्या ऐसा ही हो रहा है। आप देखेंगे इस वाली आकृति को और ये वाली आकृति तीसरे वाले डायग्राम में आपको यहाँ सेम दिखेगी, बट हुआ क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया है। यहाँ की आकृति यहाँ और यहाँ की आकृति वहां चली जाएगी। अब देखिए किस प्रकार गई। यहाँ जो आप थर्ड वाले डायग्राम में इस वाली आकृति को देख रहे हैं तो ये वाली आकृति आपकी यहाँ आ चुकी है, बट एक बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ वो आकृति आई तो है बट उसके साथ जो है आपका एरो नहीं है, ठीक है, और एरो नहीं है तो मैंने हालांकि बना दिया उसको। फिर अगर हम बात करें इस वाली आकृति की, सारे डायग्राम्स ये जो सर्कल में बनाए थे मैंने वो हटा दिए। इस वाले, इस वाली अगर आकृति की हम बात करें तो ये यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई में दिख रही है और ये वाली आकृति को क्रॉस मल्टीप्लाई में आपको यहाँ दिख पाएंगे। तो बस जाहिर सी बात है आपको सेकंड से फोर्थ को मैच करना है। ये वाली जो आकृति है ना ये बन जाएगी आपकी यहाँ पर, ठीक है, सिग्मा बनेगा और ये नीचे की तरफ एरो बन जाएगा। अब बात कर लेते हैं जस्ट इसके सामने वाली ये स्माइली फेस बन जाएगा और स्माइली फेस के पास एरो कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है, ये तो चेंज होने नहीं है ना। इस वाली आकृति की अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पर इस वाली आकृति की अगर हम बात करें तो क्रॉस मल्टीप्लाई में ये नीचे की तरफ यहाँ बनेगा और इस वाली अगर आकृति की हम बात करें तो ये यहाँ पर कुछ इस प्रकार बनेगा। बस ऐसी आकृति ढूंढ लीजिए कहाँ मिल रही है आपको।
आप देखेंगे ऐसी आकृति आपको ऑप्शन में कहीं नहीं मिल रही है, मतलब या तो कुछ मिस्टेक हुआ है या फिर टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ठीक है। देखिए हालाँकि यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई है, अब कैसे हुई है मैं बताना चाहूंगा। एक बार आपको सिग्मा दिया, फिर ये दिया, फिर आपको स्माइली फेस दिया और यहाँ पर ये ई ई टाइप की एक आकृति दी हुई है, ठीक है। सेकंड वाले डायग्राम में आपको क्या किया, यहाँ पर भी सिग्मा, यहाँ पर भी सिग्मा, पाई भी दिया, मतलब ये पाई जैसी आकृति और यहाँ पर स्माइली फेस। क्या दोनों एक तरफ हो सकते हैं? ये दो दो जैसे एक साथ कैसे बन चुके हैं? हो सकता है ना कि यहाँ पर ये जो पाई वाली आकृति है ये आ, आ जाए, या फिर ई वाली आकृति जो नहीं छपी है वो आ सकती है, ठीक है। तो हो सकता है ऐसा भी। तो अगर इन दोनों की जगह आपको मान लीजिए ऐसा कभी क्वेश्चन में आ जाए, ऑप्शन में आ जाए, तो ये दोनों भैया अगर सेम नहीं हो सकते तो एक तो होगा इन दोनों में से, और अगर एक हुआ तो फिर करेक्ट आंसर आपका सी वाला हो गया, और कहीं मत जाना, सी वाला ही करेक्ट लग रहा है क्योंकि एक ही तो होगा तो यहाँ दिख रहा है, सॉरी, या फिर ये भी तो हो सकता है ए वाला, क्योंकि आपको सिग्मा यहाँ भी तो दिख रहा है, तो ए वाला भी करेक्ट हो सकता है, सी वाला भी करेक्ट हो सकता है। अब इन दोनों के बाद अगर हम ऊपर मैच करें तो स्माइली फेस और ये पाई जैसी आकृति, स्माइली फेस और पाई जैसी आकृति, तो अब करेक्ट आंसर जो है ना आपका ए वाला होगा, ना कि सी वाला। और ए वाली आकृति अगर करेक्ट तो डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा 15 का। चलिए 16 की बात करते हैं। 16 में क्या कहा है, बीच में कोई आकृति आएगी उसको पहचानना है कि चारों में से कौन सी होगी, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें ट्रायंगल, सर्कल, ट्रायंगल और स्टार, तो देखिए ट्रायंगल ट्रायंगल सामने है, यहाँ भी ट्रायंगल ट्रायंगल सामने है, तो यहाँ भी ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से सामने होंगे क्योंकि यहाँ फिर से ये है। यहाँ अगर देखें तो ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से सामने है, ठीक है, मतलब सभी में जो है थोड़े थोड़े ट्रायंगल सामने आपको दिख रहा है। तो आप अगर ऑप्शन में देखेंगे ऑप्शन नंबर ए आपको दिखेगा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, और उसके अलावा आप और कहीं देखेंगे तो गलत हो जाएगा। तो केवल ऑप्शन नंबर ए मतलब आकृति नंबर ए करेक्ट हो रही है और ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 17 की। 17 दिया हुआ है, पहले का संबंध तीसरे से है और दूसरे का संबंध यहाँ चौथे से होगा, क्योंकि हर बार ऐसा ही होता है, मतलब आ, बहुत सी बार ऐसा ही होता है। तो देख लीजिए एक बार, ये वाली आकृति आपको क्रॉस मल्टीप्लाई में यहाँ दिखेगी और जस्ट इसके सामने वाली आकृति, ये वाली जो आकृति है वो आपको यहाँ दिख रही है। अब इस वाली आकृति की अगर हम बात करें तो यहाँ दिखेगी और ये वाली जो आकृति है बिल्कुल यहाँ दिख रही है। तो बनाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट करें कि ये वाली आकृति आपको कहाँ दिखेगी, क्रॉस मल्टीप्लाई में इस तरफ नीचे की तरफ, डायरेक्ट आपका आंसर आ गया सी वाला, और सी वाला आंसर मतलब ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा 17 का, ठीक है। चलिए 18 की बात करते हैं। 18 यहाँ पर मैं जल प्रतिबिंब आ चुका है और ये आपका होमवर्क रहेगा क्योंकि जल प्रतिबिंब मैं आपको पिछली वीडियो, कल वाली वीडियो में करवा चुका हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर 19 की बात की जाए तो देखिए एक यहाँ पर इंसान है जो कि कुछ खेलने की कोशिश कर रहा है। इसके तीन, इसके ऊपर जो है दो हाथों की तरफ और एक सर की तरफ कुछ बॉल टाइप का आपको, आपको लग रहा है, बट इसको करना क्या है थोड़ा सा सोचिएगा, एक बार क्वेश्चन को पढ़ेंगे हम।
क्वेश्चन में दिया गया है कि आकृति को घुमाने पर बिना विकल्प आकृति कौन सी होगी। देखिए आपको आकृति को घुमाना है और घुमाने पर कौन सी आकृति बन सकती है। देखिए ये इंसान कुछ इस प्रकार से खड़ा है, अब अगर इसको घुमाएंगे तो ये कुछ इस प्रकार से जाएगा, फिर इस प्रकार से जाएगा। मतलब यहाँ मैं आपको डायग्राम में समझाने का प्रयास करता हूँ। आप अगर इसको घुमाएंगे ना तो इसका जो पैर है ना ये ऊपर की तरफ होते हुए नीचे आएगा, और ऊपर की तरफ होते हुए पैर अगर नीचे आ रहा है तो वो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है मुझे, उसके अलावा तो और कहीं दिख नहीं रहा है। क्योंकि अगर आप इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, देखिए अभी फिलहाल ना हम हर बार जो है क्लॉकवाइज घुमाने का प्रयास करते हैं, तो अगर आप इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो आपका ये जो पैर है ना ये ऊपर की तरफ दिखेगा, जो कि मुझे यहाँ दिख रहा है। तो सी वाली आकृति और सी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा आपका, ठीक है। और अगर आ, आप चाहें तो इसको एंटी क्लॉकवाइज भी घुमाएंगे तो एंटी क्लॉकवाइज में भी ये पैर तो रहेगा आपका कहां पर, ऊपर ही रहेगा, ठीक है। एक बार घुमा के देख लीजिएगा, अगर आप आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हर बार ही आप क्लॉकवाइज घुमाएं, ठीक है। चलिए ट्वेंटी की बात करते हैं। ट्वेंटी में आपको कहा गया है कि आकृति का चयन करें और तीसरी आकृति उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरी पहली से, मतलब पहले का दूसरे संबंध है, तीसरे का चौथे से। तो आप देखिए इस वाली आकृति में बिल्कुल यहाँ जो ट्रायंगल दिख रहे हैं दो, ये आमने सामने है, बट ये दोनों यहाँ पर आके जो है इनकी दिशा चेंज हो चुकी है, और ये वाला जो यहाँ स्क्वायर दिख रहा है ये यहाँ पर जस्ट इसके पास में है। अभी बात करते हैं इस, इस स्टार की, तो ये स्टार जो है दूर चला जाएगा और स्क्वायर सेम रहेगा, बट स्क्वायर में ये वाली जो आकृति है ना, ये वाले डार्क जो आकृति है ये कुछ इस प्रकार से बनेगी, जो यहाँ डार्क और यहाँ डार्क, ठीक है। तो ये करेक्ट हो जाएगा आपका, और इस प्रकार से आपका सी वाली आकृति करेक्ट और डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ट्वेंटी वन की बात करते हैं, पांच दिया हुआ है और इस पांच के आपको क्या करना है भैया, आ, शायद इसको यहाँ पर दर्पण प्रतिबिंब बनाना होगा, एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं क्वेश्चन भूल चुका हूँ कि यहाँ दर्पण प्रतिबिंब था या जल प्रतिबिंब था, एक बार चेक कर लेते हैं। अगर मान लीजिए इसके दर्पण प्रतिबिंब की बात की जाए तो पांच का जो दर्पण प्रतिबिंब बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। ये छोटी लाइन, ऊपर वाली लाइन बड़ी थी इसलिए मैंने बड़ी बना दी। अब ये बड़ी लाइन जो है वो सॉरी शायद कुछ गलत बना रहा हूं मैं, पांच की हम बात कर रहे हैं ना, तो दर्पण के पास में जो है ना पास से ही बनेगा ना कुछ इस प्रकार से, तो ये दूर चला जाएगा। अब ये लाइन नीचे की तरफ आएगी इतना और ये हल्की सी आएगी। अब क्या होगा, ये घुमाएगी, ठीक है, घूमेगी। देखिए ये जब घूमी तो इसने थोड़ा सा बड़ा टर्न लिया और ये जब घूमेगी तो हल्का सा ये छोटा टर्न लेके कुछ इस प्रकार से सेट हो जाएगी। इस प्रकार से आपको आकृति नंबर डी करेक्ट लग रही है। अगर ये दर्पण प्रतिबिंब की बात करता है तो करेक्ट आंसर आपका डी वाला हो जाएगा, जो कि आपको सामने स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और मान लीजिए ऐसा ना होते हुए, देखिए क्वेश्चन मैं भूल चुका हूं इसलिए मैं दोनों ही टाइप के करवा दूं। मान लीजिए अगर आपको नीचे जल प्रतिबिंब की बात की जाए तो जल प्रतिबिंब भी तो बन सकता है। देखिए ये यहां से आकृति कुछ इस प्रकार से घूमेगी आपकी और ये छोटी वाली आकृति हल्की सी घूम जाएगी, ठीक है, पूरा घूम के आएगी और घूमने के बाद ये वाली आकृति छोटी बनेगी और यहां से जो ये वाली आकृति है घूमकर कुछ इस प्रकार से, जो कि आपका बी वाले डायग्राम में बिल्कुल करेक्ट दिख रहा है। तो यहां पर जल प्रतिबिंब पूछ लिया जाए या आ, आपको दर्पण प्रतिबिंब पूछ लिया जाए, दोनों के ही आंसर मैं बता चुका हूं, ठीक है। ये जल प्रतिबिंब का आंसर हो गया और ये हो गया आपका दर्पण प्रतिबिंब का आंसर। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू की।
22 में आपको कहा है कि उस विकल्प का चयन करें जो आकृति नंबर सी से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जैसे कि आकृति नंबर बी ए से है। देखिए इन दोनों का संबंध है, उसी प्रकार इन दोनों का भी होगा। अब क्या संबंध है, आप यहां देखेंगे one two three four five six, छह भुजा वाली आकृति का संबंध one two three four five, पांच भुजा वाली आकृति से, और वो भी किस प्रकार है भैया, यहाँ दो ट्रायंगल थे, यहाँ पर तीन ट्रायंगल है, बट दो ट्रायंगल जो बिल्कुल ब्लैंक थे वो आउट साइड और डार्क ट्रायंगल जो है अंदर की तरफ। इसी प्रकार अगर हम बात करें स्क्वायर की, तो स्क्वायर के अंदर भी आपको दो सर्कल दिखेंगे, तो स्क्वायर यहाँ चार भुजा से मिलकर बना है, तो नेक्स्ट एक कम भुजा होगी और वो होगा आपका तीन भुजा वाला ट्रायंगल। और ट्रायंगल के भी आउट साइड आपको बिल्कुल डार्क, सॉरी बिल्कुल ब्लैंक दिखेगी और अंदर की साइड जो है बिल्कुल डार्क दिखेगी। और ऐसा जो आकृति है वो आकृति नंबर फर्स्ट में करेक्ट हो रहा है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। 23 की बात करते हैं, फिर से वही क्वेश्चन आ चुका है, इनको मिलान करना है, आपको देखना है कि सबसे मतलब कॉमन कौन कौन से हैं, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे पहले तो मैं इस सेवन पर चला जाता हूं या फिर कोई सा भी ले लेते हैं, फर्स्ट वाले ले लेते हैं। आप देखेंगे यहां पर एक ट्रायंगल दिख रहा है और ट्रायंगल के अंदर भी एक ट्रायंगल है, बट वो उसके बेस पे टच है, ठीक है। अब अगर मैं पांच की बात करूं आकृति नंबर की, तो यहां पर आपको स्क्वायर दिख रहा है और स्क्वायर भी भैया एक स्क्वायर के किसी सतह से टच है। अगर मैं बात करूं इस सर्कल की, तो सर्कल भी है, अंदर भी सर्कल है और सर्कल उस सर्कल की सतह से टच है, मतलब वन, फाइव और सेवन, ठीक है। अब अगर हम बात करें ये वाली आकृति, आकृति नंबर दो, स्क्वायर दिख रहा है, स्क्वायर के अंदर थोड़ा सा मतलब आधा, आधे से तो नहीं, आधे से ज्यादा जो है स्क्वायर दिख रहा है आपको। यहां आप देखेंगे आपको भैया एक सर्कल दिखेगा, सर्कल के अंदर आधी जो है सर्कल की भुजा दिखेगी और यहाँ नीचे ट्रायंगल दिख रहा है, ट्रायंगल के भी अंदर जो है आधी भुजा दिखेगी, मतलब ये हो जाएगा टू थ्री नाइन, ठीक है। और एक और जो बनना है वो हो जाएगा आपका फोर सिक्स और एट, तो फोर सिक्स और एट। अब देख लीजिए इन तीनों में से करेक्ट आंसर क्या होगा। फर्स्ट वाला तो हो नहीं रहा है, वन फाइव सेवन हो सकता है और ये दोनों हो नहीं रहे, तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहां पर इसने तीनों ना पूछ के ना कोई एक पूछ लिया, कोई एक पूछ लिया तो इन तीनों में से जो एक मिल रहा है बस वही आपका करेक्ट आंसर है। ट्वेंटी फोर की बात करते हैं, ट्वेंटी फोर में सेम दिया हुआ है, आपको करना क्या है, ट्रायंगल दिया है, ट्रायंगल के अंदर जो है एक सर्कल है और सर्कल से जो है तीन लाइंस हर एक कोने पर जा रही है। यहां पर सर्कल है और सर्कल से भी एक सर, अंदर जो सर्कल है उससे तीन लाइन जो है जा रही है, नीचे भी कुछ इसी प्रकार हो रहा है, मतलब ये हो गया आपका टू फोर सेवन, ठीक है। इतने में ही करेक्ट आंसर आ सकता है टू फोर सेवन। आप देख लीजिए टू फोर सेवन यहां दिख रहा है, उसके अलावा मुझे टू फोर सेवन कहीं नहीं दिख रहा है, मतलब डी वाला करेक्ट हो गया, ठीक है। लास्ट और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव, इसको भी हम कर सकते हैं बड़ी आसानी से। किस प्रकार करेंगे आप देखेंगे इस फूल को, ठीक है, यहां पर जो फूल दिया हुआ है इस फूल को अगर देखें तो नीचे की तरफ जो है हल्का सा आपको ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। इसके अलावा और कहां ट्रायंगल दिख रहा है, आप कहेंगे भैया ट्रायंगल तो मुझे यहां भी दिख रहा है, यहां भी दिख रहा है और यहां भी दिख रहा है, तो ठीक है, इन ऐसे ट्रायंगल्स को ना लेकर अगर मैं इस ट्रायंगल के ऊपर फूल बना हुआ है तो इसको अगर मैं इससे रिलेट करूं, नीचे जो यहाँ पर आपको अर्धचंद्र जैसी आकृति दिख रही है उसके ऊपर फूल बना हुआ है और यहाँ भी ये आकृति है जिसके ऊपर ये फूल बना हुआ है, तो मैं इसको ले सकता हूं तीन, छः और नौ को, ठीक है। उसके बाद दो, पाँच और आठ को भी ले सकता हूं। देखिए यहाँ पर ये कुछ, इसको हम कह सकते हैं, आपने कभी टपरी पे चाय पी हो तो देखिए यहाँ पर ये चाय छानने की जो आती है ना, आ, क्या बोलते हैं उनको, वो, वो इस टाइप से दिख रहा है। ऊपर भी यहाँ पर ये कैंडल टाइप से दिख रहा है, यहाँ भी ये कैंडल टाइप से दिख रहा है। तो टू, फाइव और एट ये कुछ मुझे समान दिख रहे हैं। अब अगर हम बात करें तो वन, फोर और सेवन बचा, तो वन, फोर और सेवन, इनमें आकृति में समानता क्या हो रही है कि भैया ये दिल, मतलब दिल प्रकार से एक जो है यहाँ पर आकृति बन रही है और ये तीनों ही सेम दिख रहे हैं। बस यही देख लीजिए क्या करेक्ट हो रहा है। आप देखेंगे one four seven, two five eight और थ्री सिक्स नाइन, जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर 25 क्वेश्चन लिए थे और आपको आकृति से संबंधित जो क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए थे वो मैंने आपको करवाने का प्रयास किया है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए हो तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, ठीक है। तो देखते रहिए perfection academy, सीखते रहिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।